Hello everyone, very good evening. तो आज जो पढ़ोगे बहुत इंपॉर्टेंट होगा ना, रिएक्शंस ऑफ एल्केन। एल्केन कई टाइप के रिएक्शन करता है, बट उसके पहले जानना है एल्केन की रिएक्टिविटीज बहुत कम क्यों होती है। देखो जैसे हम लोग पढ़ेंगे ना, बाकी एल्कीन, एल्काइन, बाकी जितने भी फंक्शनल ग्रुप है वो सब रिडली रिएक्टिव होते हैं, बट अपना जो एल्केन है ना वो उतना हाई रिएक्टिव नहीं होता, इनकी रिएक्टिविटी बड़ी स्लो है। रीजन क्या है, एल्केन में कोई पोलैरिटी नहीं होता, और जब मॉलिक्यूल में पोलैरिटी नहीं होगा ना तो उसमें रिएक्टिविटी घट जाती है। अब पूरे एल्केन में नॉन पोलर बॉन्ड है, कार्बन कार्बन है या कार्बन हाइड्रोजन है, ऑलमोस्ट नॉन पोलर टाइप का बॉन्ड है। तो ऐसे केस में आप क्या देखते हो कि रिएक्टिविटी बहुत कम होती है, बट कुछ बहुत ही इंपॉर्टेंट रिएक्शन जो एल्केन देता है और हम वो उसको जा रहे हैं आज पढ़ने डिटेल में। तो जैसा आप लोग थंबनेल में देखे होंगे हम लोग को तीन रिएक्शन पढ़ना है, हेलोजिनेशन, एरोमेटाइजेशन और ऑक्सीडेशन ऑफ एल्कीन। ठीक है, एल्केन के तीनों रिएक्शन पढ़ने वाले हैं। सो स्टार्ट करेंगे सबसे पहले हेलोजिनेशन से, वन बाय वन हेलोजिनेशन करेंगे, then आपका हम कराएंगे दूसरा रिएक्शन। दूसरा रिएक्शन क्या है, that is oxidation, and तीसरा है एरोमेटाइजेशन। तो हम लोग सारा रिएक्शन करेंगे वन बाय वन सिस्टमेटिकली। आप सभी लोग जल्दी से ज्वाइन कर लो, जो बच्चे अभी नहीं ज्वाइन किए उनको लिंक शेयर कर दीजिए ताकि वो भी ज्वाइन कर लें, और जो बच्चे नए हैं वो ज़रूर चैनल को सब्सक्राइब कर लें और पूरे वीडियो का लुत्फ उठाएं। पूरा लाइव चलेगा दमदार जब तक है जान। ठीक है, चलो स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहला रिएक्शन जो हम लोग पढ़ेंगे, halogenation of alkane. Halogenation of alkane, देखो ये इतना इंपॉर्टेंट रिएक्शन है, इसमें क्या क्या पढ़ना है पहले ये देख लो। हेलोजिनेशन ऑफ एल्केन्स, एल्केन पे हम लोग करेंगे हेलोजिनेशन। हालांकि ये अपने आप में बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है और इसमें हमें वो पूरा चीज़ आपको बताना है जितनी चीज़ें होती है, क्योंकि आगे चल के आपको बड़े बड़े एग्जामिनेशन देने हैं, है ना। सब एग्जामिनेशन के डेट भी आ चुके हैं, तो जिम्मेदारियां बढ़ गई हैं। जिम्मेदारियों को देखते हुए ढंग से पढ़ना और ढंग से पढ़ाना दोनों मेरे लिए बहुत इंपॉर्टेंट हो चुका है। सो अब वो करना पड़ेगा। ठीक है, so let's start with the halogenation of. Halogenation का मतलब क्या होता है, जब हम एल्केन को हैलोजन के साथ रिएक्ट कराते हैं अंडर सनलाइट या UV light, alkane free radical substitution देते हैं और बनाते हैं एल्किल हैलाइड। ठीक है ना। जब किसी भी एल्केन को ध्यान से देखिएगा, when an alkane is treated with halogen, ठीक है, in the presence of either sunlight, sunlight का काम अभी बताता हूँ, सनलाइट का मतलब H nu, और अल्ट्रावायलेट यूवी लाइट हो, ये भी रहेगा तो काम हो जाएगा, या तो आपका टेम्परेचर 500 डिग्री सेंटीग्रेड के बराबर हो या उससे ज़्यादा हो, तो हमें हैलोजन का सब्स्टिट्यूशन मिलता RX plus HX मिलता है। ठीक है, ये रिएक्शन कहलाता है हेलोजिनेशन रिएक्शन। इस पूरे रिएक्शन का जो खास बात है, it proceed through It proceed through free radical mechanism, ठीक है। ये प्रोसीड करता है कैसे? फ्री रेडिकल मैकेनिज्म के साथ। इसमें पूरा फ्री रेडिकल मैकेनिज्म होता है और हमें पूरा मैकेनिज्म क्या करना है, डिटेल में पढ़ना है। तो देखते चलो और पूरे स्टेप को अच्छे से समझते चलना। मैं हर स्टेप को प्रॉपर एक्सप्लेन करूंगा, हर कॉन्सेप्ट को अच्छे से बताऊंगा ताकि आपके भेजे में अच्छे से घुस जाए और ज़िंदगी भर ना निकले। क्योंकि केमिस्ट्री अगर आपने यहाँ पे चूज कर लिया है <coughs> तो आपके लाइफ में इसका बहुत बड़ा रोल होने वाला है। अब जरा ध्यान से देखो, ये जो X लिए हो ना, इस X के बारे में देखो, हम यहाँ पे Cl या Br के साथ ही करा सकते हैं। फ्लोरो और आयोडो के साथ कुछ दिक्कतें हैं, अगर उनके दिक्कतों का समाधान कर दिया जाए तो वो भी होते हैं, बट वो डिफिकल्ट हैं, वो यूजुअली नहीं होते। हम क्लोरिनेशन और ब्रोमिनेशन तो यूजुअली आसानी से कर लेंगे, but iodation and fluorination is very difficult. उनका भी एक अल्टरनेटिव है जो अभी मैं थोड़ी देर बाद बताऊंगा वो कैसे अल्टरनेटिव होते हैं। पहले मैं आपको क्लोरिनेशन और ब्रोमिनेशन का फुल मैकेनिज्म बताऊंगा, and then we will come to the point of selectivity and reactivity, and then fluorination कब होगा, कैसे कराना पड़ेगा, और आयोडेशन कब होगा और कैसे कराना पड़ेगा। इन सारी बातों को मैं अभी डिस्कस करूंगा थोड़ी देर में। So let's start with the mechanism of free radical substitution in alkane, that is halogenation of alkane. One by one discuss करेंगे। जो बच्चे आज का पहला वाला वीडियो नहीं देखो ना, वीक फोर्सेस, अगर आप neet JEE CUET या CUET PG के लिए जा रहे हो तो जो अभी मैंने इसके पहले लेक्चर पढ़ाया था वीक फोर्सेस, वो जरूर अच्छे से पढ़ लेना, और उसमें जो फॉर्मूले हैं ना 1/r वाले, वो जरूर याद रखना, आपको काम आएगा, ठीक है। ये एक थोड़ा सा डिस्क्लेमर बताना जरूरी था आपके लिए। सो आगे अब चलते हैं नेक्स्ट। अब हमारा जो नेक्स्ट बात है mechanism of free radical substitution, ठीक है। हम रिएक्शन लेते हैं मेथेन का, एक मेथेन से समझाएंगे, उसके बाद पूरा डिटेल में आपको हम बता देंगे, ठीक है। बाकी सब भी तो बताना है, तो रिएक्शन छोटे में कराएंगे तो समझाना आसान होगा, बड़े में कराऊंगा तो लेंदी हो जाएगा, बड़े में आपको मैं क्वेश्चन कराऊंगा, ठीक है। तो वेट कर लो थोड़ा देर। हम यहाँ पे क्या लेंगे, H nu या परऑक्साइड ROOR, ठीक है, परऑक्साइड के साथ लिया जाता है, ROR एक परऑक्साइड के साथ लेंगे, H nu in the presence of peroxide. Now we will get the mixture of product, CH3Cl भी मिलता है, CH2Cl2 भी मिलता है, CHCl3 भी मिलता है और CCl4 भी मिलता है। ये क्यों मिलता है, कैसे मिलता है, आइए डिटेल में करते हैं। Let's start with the mechanism of free radical substitution. बताइए कितने स्टेप में मैकेनिज्म होता है? ये पूरा मैकेनिज्म अगर हम करें तो कितने स्टेप में होगा? फ्री रेडिकल मैकेनिज्म 3 स्टेप में होते हैं। इनका स्टैंडर्ड स्टेप ही है 3 स्टेप। पहला स्टेप ये है इनिशिएशन, ठीक है। इनिशिएशन में क्या होता है, हम रेडिकल को जनरेट करते हैं, ठीक है ना। इनिशिएशन स्टेप में आपका रेडिकल जनरेट होता है। दूसरा स्टेप होता है प्रोपागेशन। प्रोपागेशन में रेडिकल क्या करता है, पूरा चैन को प्रोपागेट करके बड़े बड़े चैन बनाता है, ठीक है। उसमें क्या करेगा, सब्स्टिट्यूशन करेगा। तो दूसरा आपका प्रोपागेशन स्टेप होता है, प्रोपागेशन स्टेप। और लास्ट में क्या करते हैं, रेडिकल को रोका जाता है, नहीं तो अनकंट्रोल्ड हो जाएगा। तो that step is called termination step. तो टोटल जो आपका फ्री रेडिकल मैकेनिज्म है वो तीन स्टेप में होता है, इनिशिएशन, प्रोपागेशन और टर्मिनेशन। इनिशिएशन में क्या होगा, प्रोपागेशन में क्या होगा और टर्मिनेशन में क्या होगा, आइए करके देखें। देखो इनिशिएशन का मतलब शुरुआत होना है ना। पहला स्टेप क्या है, initiation step. So initiation step में होता क्या है, हम रेडिकल जनरेटर निकालते हैं, ठीक है। यहां से रेडिकल जनरेट करते हैं और बनाते हैं, फ्री रेडिकल का फॉर्मेशन करते हैं, ठीक है। Free radical formation takes place by radical generator. Free radical formation takes place by homolytic bond cleavage, by homolytic bond cleavage. होगा क्या यहाँ पे, होमोलिटिक बॉन्ड क्लीव कर जाएगा और होमोलिटिक बॉन्ड क्लीवेज करने के बाद रेडिकल का जनरेशन होता है। तो आप यहाँ पे देखो, यूज करो पेरोक्साइड, एक बड़ा ही फेमस पेरोक्साइड है जिसका नाम है बेंजोइल पेरोक्साइड, देख लो यही है, this is called benzoyl peroxide. और इसी का यूजुअली यूज करते हैं क्योंकि हाईली स्टेबल रेडिकल ये बनाता है। जब इस रेडिकल को हम H nu के साथ रिएक्शन करवाएंगे, H nu है आपका एनर्जी, तो H nu देखो बच्चों क्या करता है, जो आपका पेरोक्साइड बॉन्ड होता है वो वीक बॉन्ड होता है, this peroxide bond is weak bond. इसमें क्या होता है, ये एक एक इलेक्ट्रॉन होमोलिटिकली क्लीव कर जाते हैं। जब सिंगल सिंगल टूटता है तो उसको हम लोग बोलते हैं होमोलिटिक बॉन्ड क्लीवेज, ठीक है। ये होमोलिटिक हो गया, दोनों टूट जाएगा। जैसे ही होमोलिटिक होगा, ये देखो क्या बनेगा, दो molecule PH C double bond O O radical बन गया ना। अब फर्दर क्या होगा, एक बार और बॉन्ड टूटेगा यहां से, इस जगह से, ये देखो यहां से ये टूटेगा तो ये PH radical एक बन जाएगा और ये जो रेडिकल है इसके साथ रिकम्बाइन करके कार्बन डाइऑक्साइड निकाल देगा और हमें क्या देगा, दो मॉलिक्यूल ऑफ PH radical, ठीक है, दो मॉलिक्यूल ऑफ PH radical, एक तो ये बनता है। इनिशिएशन स्टेप में आपका क्या बनेगा, एक ये रेडिकल जनरेटर प्लस दूसरा आपका जो हैलोजन लिए हो ना, मान लो हम क्लोरिनेशन करा रहे हैं तो क्लोरिनेशन होगा तो यहाँ पे क्या होगा, ये क्लोरीन भी H nu के साथ होमोलिटिकली क्लीव कर जाता है, और होमोलिटिकली क्लीव करके क्या बनाएगा, एक Cl radical, एक Cl radical, मतलब टोटल दो मॉलिक्यूल ऑफ Cl radical का जनरेशन करता है, ठीक है। अब ध्यान दीजिएगा, अगर क्लोरीन डायरेक्ट है तो सीधा रिएक्शन हो जाएगा, पेरोक्साइड के थ्रू गया तो पेरोक्साइड का रेडिकल बनाएंगे, उसके बाद रिएक्शन प्रोसीड करेंगे। वो आपके ऊपर चॉइस है, वो आपका इच्छा है, आपको करना है तो करिएगा, नहीं करना है तो मत करिएगा, ठीक है। तो ये होमोलिटिकली क्लीव किया, pH radical plus carbon dioxide, यहाँ पे ये भी लिखना पड़ेगा, CO2 gas क्या हो गया, उड़ गया। तो हमारे दो रेडिकल इनिशिएटर तैयार हैं, है ना, एक pH radical तैयार है हमारा, ये pH radical, और दूसरा हमारा Cl radical. अब आपका इनिशिएशन हो चुका है, रेडिकल्स स्टार्ट हो गए हैं बनने, रेडिकल का फॉर्मेशन हो रखा है। Now we will move forward, हम आगे चलते हैं, ठीक है। अब दूसरा स्टेप है आपका प्रोपागेशन। अब यहाँ पे पूरा फैलेगा, जो रेडिकल आया था वो क्या करेगा, तहलका मचा कर रख देगा, प्रोपागेशन। अब प्रोपागेशन में देखिए क्या होता है। प्रोपागेशन में मीथेन, ध्यान से देखो यहाँ पे क्या है अपना मीथेन, तो हम मीथेन को ऐसे लिख सकते हैं क्या, CH3H। ये क्या करता है, जो Cl radical आपका आया ना, दो Cl radical थे, एक Cl radical क्या करेगा, ये आएगा और इस हाइड्रोजन को होमोलिटिकली क्लीव कर देगा। अब यहीं से कहानी स्टार्ट, ये एक हाइड्रोजन को चुरा लेता है, जैसे हाइड्रोजन को चुराएगा कार्बन पे क्या आ जाएगा, CH3 radical बन जाएगा, और यहाँ पे HCl बन के क्या होगा, बाहर चला जाएगा। अब आपका रेडिकल स्टार्ट हो गया बनना। कार्बन जो अभी तक एक्टिव नहीं था अब एक्टिव स्टेट में आ गया। मेथेन नॉन रिएक्टिव था, बट अब ये क्या हो गया, रिएक्टिव स्टेज में आ चुका है। अब पूरा तबाही मचा कर रख देगा, क्योंकि क्लोरीन गैस है तो गैस हमेशा क्या होता है, एक्सेस अमाउंट में होता है। तो जैसे ही मेथाइल रेडिकल बनेगा, अब ये मेथाइल रेडिकल क्या करेगा, क्योंकि क्लोरीन ने इसका हाइड्रोजन चुराया है तो ये क्या करेगा, क्लोरीन के घर पे अटैक और एक क्लोरीन चुरा लेगा। अब यहां से क्लोरीन होमोलिटिकली टूट जाएगा ये, और क्या प्रोडक्ट बना दिया, CH3Cl। अब ये पूरा एक चेन रिएक्शन स्टार्ट हो जाएगा। देख लो, एक प्रोडक्ट आपका बन गया, एक प्रोडक्ट हमारा बन गया, ये तैयार है। प्लस इसके साथ एक और चीज बना है, that is Cl radical. अब Cl radical जब तक इसके यहाँ हाइड्रोजन है तब तक इसका हाइड्रोजन चुराता रहेगा। यहां से स्टार्ट किया है चोरी करना और तब तक करेगा जब तक पूरे हाइड्रोजन खत्म ना हो जाए। तो अब यहाँ पे चलेगा थप्पड़बाजी, एक थप्पड़ इसका, एक थप्पड़ उसका। ये क्या करेगा Cl radical, फिर से इस कार्बन के एक हाइड्रोजन चुरा लेगा, तो ये बच जाएगा CH2Cl radical plus HCl आ जाएगा, है ना, HCl। अब फिर कार्बन को क्या दिखा, अरे यार मेरा हाइड्रोजन चोरी हो गया, फिर क्लोरीन के घर जाएगा, छीन के लाएगा, चलो मेरा रेडिकल वापस करो, तो एक क्लोरीन वहां से उठा लाएगा, है ना, एक क्लोरीन यहाँ से क्या करेगा, ले जाकर जोड़ लेगा अपने में, फिर एक क्लोरीन रेडिकल बन जाएगा। हमारा क्या बन गया दूसरा प्रोडक्ट, CH2Cl2 तैयार, प्लस फिर से Cl radical बन गया, तो हमारा सेकेंड प्रोडक्ट भी तैयार हो गया। अब फिर क्योंकि इसको हाइड्रोजन दिख रहा है, ये अकेले नहीं बैठेगा, ये फिर इस पर अटैक कर देगा, और फिर इस पर अटैक करेगा तो क्या बना देगा। अब फिर उसको एकदम गुस्सा लगा हुआ है कि हमारा चुरा के ले गए हो, छोड़ेंगे नहीं, छोड़ेंगे नहीं कब तक, जब तक हाइड्रोजन गायब नहीं कर देते। तो ये गायब करने के चक्कर में देखो ये बना दिया फिर से रेडिकल और खुद बन गया HCl। अभी भी कार्बन पे क्या है, रेडिकल आ गया। अब फिर ये चीज कार्बन को बर्दाश्त नहीं है, तो फिर से क्या करेगा, हाइड्रोजन के इसके क्लोरीन के घर पे धावा, क्लोरीन के घर पे बोल देगा अटैक, और फिर से एक चुरा के ले आएगा क्या, क्लोरीन। तो यहाँ से फिर से एक क्लोरीन चोरी हुआ, होमोलिटिकली क्लीव हुआ। ये चोरी का कहानी तब तक चलेगा जब तक कि उसका पूरा हाइड्रोजन गायब ना हो जाए। ये बन गया CH3Cl plus Cl radical. अब क्लोरोफॉर्म भी तैयार, तीसरा मॉलिक्यूल हमारा प्रोडक्ट तैयार, बट अभी भी एक हाइड्रोजन रखा है। फिर क्लोरीन को ये दिखाई देगा एक हाइड्रोजन है, ये फिर से प्रॉब्लम करेगा। वॉइस प्रॉब्लम है, क्या प्रॉब्लम है वॉइस में?
तो यहाँ से फिर से क्लोरीन चोरी हुआ।
नहीं, वॉइस प्रॉब्लम नहीं है, वॉइस is okay, ठीक है। तो अब लास्ट स्टेप पे आ चुका है। अब यहाँ पे एक बार और क्या होने वाला है, ये क्लोरीन जाएगा और क्लोरोफॉर्म का ये वाला H निकाल लेगा, और जैसे ही ये वाला H निकालेगा बच्चों, H निकलते ही बन जाएगा CCl3 radical plus HCl। अब इसके पास देखो एक और मौका है, लास्ट मौका है, CCl3 radical बना हुआ है, क्लोरीन के यहाँ से एक Cl और वापस लेने का। प्रोपागेशन ऐसे ही होता है, फैलता रहता है, फैलता रहता है। अब Cl radical बच गया। अब इसको देखो आखिरी प्रोडक्ट ये, इसका हाइड्रोजन नहीं है। अब ये चाह के भी इस पर अटैक नहीं कर पाएगा, हाइड्रोजन है ही नहीं, करोगे क्या, अब मारो ना अटैक, हो गया ना, मुंह बन गया। अब आखिरी में क्लोरीन बच गया है, अगर इसको हम नहीं स्टेबलाइज करेंगे तो ये क्या करेगा, पूरा अनवांटेड रिएक्शन स्टार्ट कर देगा। इसीलिए आखिरी में हमें क्या करना है, क्लोरीन को स्टेबलाइज कर देना है, उसको क्या करना है, टर्मिनेट करना है। तो लास्ट में अब हम लोग जब पहुंचेंगे तो पहुंचने के बाद हम लोग इसको क्या करेंगे, खत्म कर देंगे, ठीक है। तो अब हम लोग पहुंच गए हैं एकदम क्लोजर टू the termination. देखो प्रोपागेशन कहाँ से हुआ, प्रोपागेशन स्टार्ट हुआ है यहां से, यहां से। पूरे स्टेप देखो, one by one hydrogen replace होता जाएगा Cl से थ्रू रेडिकल फॉर्मेशन। कितने लोगों को पूरा स्टेप समझ में आया प्रोपागेशन वाला? शुरू से देखो, यहां से बस एक हाइड्रोजन देना है, क्लोरीन लेना है, क्लोरीन देना है, हाइड्रोजन लेना है, बस यही चलता रहेगा, पूरा सिस्टम यही चलेगा। कितने लोगों को समझ आया देखो जरा, और बताओ कितने लोगों को समझ आया?
कार्बन टेट्राक्लोराइड, हाँ कार्बन टेट्राक्लोराइड लास्ट वाला प्रोडक्ट तो वही ना, कार्बन टेट्राक्लोराइड ही है। समझ आया सभी को? वंस मोर का आप टाइम नहीं इतना लंबा जाने के लिए, ठीक है ना। शुरू से ज्वाइन नहीं किया हो क्या? बस एक का हाइड्रोजन हटा के रेडिकल जनरेट करना है। ये रेडिकल क्लोरीन मॉलिक्यूल पर अटैक करेगा, क्लोरीन पर अटैक करेगा तो एक क्लोरीन रेडिकल बनेगा। जब तक क्लोरीन रेडिकल बना रहेगा तब तक कार्बन से हाइड्रोजन जाता रहेगा, स्लोली स्लोली स्लोली, ठीक है ना, वन बाय वन निकलता जाएगा और प्रोपागेशन देखो होता जाएगा। हर स्टेप में एक हाइड्रोजन जाएगा, एक क्लोरीन आएगा, एक हाइड्रोजन जाएगा, एक क्लोरीन आएगा। बस यही सिस्टमैटिकली हुआ है। आप बाद में वीडियो को पीछे करके जरूर देख लेना, आपको समझ में आ जाएगा, ठीक है। अब लास्ट स्टेप में टर्मिनेशन करना है। क्या करना है अब यहाँ पे? प्रोपागेशन तो हो गया, सब जगह पूरा चारों प्रोडक्ट बन गए जिनको ब्रैकेट में बनाए हमने। अब लास्ट स्टेप में क्या होगा? टर्मिनेशन। टर्मिनेशन देखो क्यों जरूरी है। टर्मिनेशन इसलिए जरूरी है क्योंकि फ्री रेडिकल जो बना है वो फ्री घूम नहीं सकता। अगर वो फ्री घूमेगा तो किसी न किसी सिग्मा बॉन्ड को होमोलिटिक क्लीव कर देगा और पूरा हमारा क्या होगा, रिएक्शन बर्बाद। तो टर्मिनेशन में क्या करते हैं, हम रेडिकल्स को कंबाइन करते हैं, रिकम्बाइन करते हैं, या तो सेल्फ रिकम्बाइन कर जाते हैं या तो किसी बाहरी एलिमेंट के साथ मिलकर कंबाइन करते हैं और रेडिकल क्या होगा, समाप्त। जब रेडिकल खत्म हो जाएगा तो रिएक्शन स्टॉप हो जाएगा, आप अपने प्रोडक्ट को छानिए, लेके चले जाइए, ठीक है ना। सो हम लोग क्या करेंगे, टर्मिनेशन में दो टाइप से होता है, एक सेल्फ रिकॉम्बिनेशन, सेल्फ रिकॉम्बिनेशन, जो जो रेडिकल बना था वो सारे रेडिकल आपस में डबलिंग कर लें, है ना, सेल्फ रिकॉम्बिनेशन कर सकता है, या हम फॉरेन एलिमेंट से, देखो सेल्फ रिकॉम्बिनेशन कैसे करेगा, जैसे एक क्लोरीन रेडिकल है, ये एक और क्लोरीन रेडिकल के साथ मिलके क्या हो जाए, खत्म हो जाए, अपने आप को डिस्ट्रॉय कर लो, रेडिकल खत्म, Cl radical क्या हो जाएगा, खत्म। दो मेथाइल रेडिकल बना था शुरू में ना, जब शुरू में मेथाइल बना तो दो मेथाइल आपस में क्या कर जाए, रिकम्बाइन कर जाए, ये प्लस एक और मेथाइल रेडिकल, ये दोनों जब आपस में कंबाइन कर जाएंगे तो CH3 CH2, sorry CH3 CH3 बन जाए, या क्रॉस कर जाए, एक मेथाइल रेडिकल और एक क्लोरीन रेडिकल आपस में कंबाइन कर जाए, ये जैसे ही कंबाइन करेगा आपका बन जाएगा CH3Cl। तो अब देखो जितने भी रेडिकल था आपस में क्या हो गए, कंबाइन कर गए, ये कॉम्बिनेशन हुआ सेल्फ, मतलब आपस में, ठीक है। और दूसरा होता है फॉरेन एलिमेंट के साथ, ठीक है, फॉरेन एलिमेंट, बाहरी एलिमेंट ले आते हैं हम लोग, उसके साथ रिकॉम्बिनेशन कराते हैं, ठीक है, उसके साथ इसको कंबाइन कराएंगे। तो ऐसे बहुत से मॉलिक्यूल हैं, जैसे ऑक्सीजन है, ठीक है, ऑक्सीजन दो क्लोरीन रेडिकल क्या करेगा, आपस में ऑक्सीजन के साथ रिएक्शन कर जाएगा और बना लेता है ClOOCl। ये ऐसे ही एक आपका बहुत ही मस्त अच्छा रेडिकल जनरेटर है जिसका नाम है tempo. This is known as, ये ऑक्सीजन पे क्या होता है radical, this is shortly known as tempo, TEMPO, ठीक है, टेम्पो। तो टेम्पो क्या करता है, जो ऑक्सीजन है यहाँ पे Cl जाएगा उसी ऑक्सीजन के साथ क्या करता है, कंबाइन कर जाएगा, तो रेडिकल क्या होगा, समाप्त हो जाएगा। तो पूरे सिस्टम का रेडिकल क्या होता है, गायब हो जाता है। तो रिकॉम्बिनेशन बहुत ही शॉर्ट में होता है, आराम से, सॉरी टर्मिनेशन सेल्फ रिकॉम्बिनेशन से या तो फॉरेन एलिमेंट से। अब बाहर से ले आके कोई सिस्टम से एलिमेंट डाल दीजिए तब भी रिकॉम्बाइन कर जाएगा, या तो उन दोनों को आपस में रिकम्बाइन कर दीजिए तब भी रेडिकल क्या होगा, खत्म हो जाएगा। This is the about all about chlorination of methane. इसमें आप क्या क्या सीखे, आपने दो चीजें सीखी, एक तो कार्बन हाइड्रोजन बॉन्ड टूट रहा है पहला, दूसरा आपने सीखा रेडिकल का फॉर्मेशन हो रहा है। तो मेथेन तो मान लो एक कार्बन था, मीथेन के अलावा इथेन, प्रोपेन, आइसोब्यूटेन, पेंटेन कुछ भी आ सकता है। अगर हम रेट की बात करें, रेट कहाँ पे जल्दी से क्लोरिनेशन होगा, कहाँ पे कम होगा, कहाँ पे हेलोजिनेशन का रेट फास्टर होगा, कहाँ स्लोअर, ये किस चीज पे डिपेंड करेगा, तो आइए डिटेल में डिस्कस करते हैं। Next, rate of halogenation, rate of halogenation किसके डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होगा? देखो यहाँ दो चीजें हैं, एक बॉन्ड टूट रहे हैं तो बॉन्ड डिसोसिएशन एनर्जी पे डिपेंड करेगा। मजबूत बॉन्ड होगा भैया लोग तो बताइए जल्दी टूटेगा कि आसानी से टूटेगा? अगर मान लो कोई बॉन्ड बहुत मजबूत है तो उसमें रेडिकल जल्दी बनेगा कि स्लो बनेगा? और किसी का रेडिकल हाईली स्टेबल हो गया तो किसमें जल्दी बनेगा? तो देखिएगा स्टेबिलिटी ऑफ रेडिकल के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होगा। स्टेबिलिटी ऑफ रेडिकल, जितना ज्यादा स्टेबल रेडिकल होगा रेट उतना हाई होगा हेलोजिनेशन का, और inversely proportional to bond strength. Bond strength जितना ज्यादा होगा, बॉन्ड जितना मजबूत होगा, उतना स्लो हो जाएगा हेलोजिनेशन। ये फॉर्मूला जरूर याद रखना, एग्जाम्पल अभी कराता हूं। ये फॉर्मूला भैया एकदम याद रखना। रेडिकल जितना ज्यादा स्टेबल उतना जल्दी से हेलोजिनेशन हो जाएगा, और अगर बॉन्ड बहुत मजबूत है तो फिर स्लो हो जाएगा। तो आप बताओ, मान लो कि कोई कार्बन हाइड्रोजन है, ठीक है, कोई कार्बन हाइड्रोजन है, एक sp का है, एक sp2 का है और एक sp3 का है, कौन सा वाला जल्दी सब्स्टिट्यूशन करेगा? चलो बच्चा लोग बताओ तो जरा। ये कार्बन आपका sp3 है, ये कार्बन आपका sp2 है, ये कार्बन आपका sp है। एल्काइन का कार्बन, एल्कीन का कार्बन और एल्केन का कार्बन, अगर हम इसमें फ्री रेडिकल सब्स्टिट्यूशन कराएं और हाइड्रोजन को रिप्लेस करना चाहें तो किसका रेट हाईएस्ट होगा बताइए? रेट का ऑर्डर बताइए क्या होगा इसमें, कौन सबसे तेजी से सब्स्टिट्यूशन करेगा? सभी लोग देखो और अच्छे से आंसर करो। रेडिकल की स्टेबिलिटी अभी बता रहे हैं कैसे पता चलेगा, पहले इसको बताओ तब बताए ना। इन तीनों में कौन सा बॉन्ड सबसे मजबूत है? Which bond is stronger bond? जो बच्चे इस चैनल पर नए हैं वो कृपया चैनल को सब्सक्राइब कर लें, और जो बच्चे पुराने हैं वो वीडियो को लाइक कर दें और शेयर जरूर करें। शेयर तो एकदम जरूर ही करें, ये आप लोगों का बड़ा एहसान रहेगा मेरे ऊपर। एल्केन, एल्केन क्या लिख रहे हो भाई? 3 2 1, किसी ने 3 2 1 बताया, साक्षी मिश्रा। एल्केन का, हाँ एल्केन का एग्जैक्टली। एल्केन सबसे कमजोर बॉन्ड है, कमजोर बॉन्ड सबसे जल्दी टूटेगा, एल्कीन बीच में, एल्काइन सबसे लास्ट में। मजबूतेस्ट बॉन्ड, सॉरी स्ट्रॉन्गेस्ट बॉन्ड कौन सा होगा? sp वाला होगा, ठीक है। उससे कमजोर sp2 वाला, उससे भी कमजोर sp3 वाला। अब इसका क्वेश्चन देखो कहां से आता है। दूसरा स्टेबिलिटी ऑफ रेडिकल भी बता दूं। ये बॉन्ड स्ट्रेंथ का क्रम देख लिए ना, बॉन्ड स्ट्रेंथ यही है। सबसे लोवेस्ट बॉन्ड स्ट्रेंथ किसका था? सिंगल बॉन्ड का। ये था आपका वीकेस्ट बॉन्ड, तो जो वीकेस्ट बॉन्ड होगा उसमें सब्स्टिट्यूशन क्या होगा? फास्टेस्ट। और जो सबसे स्ट्रॉन्गेस्ट बॉन्ड होगा, स्ट्रॉन्गेस्ट बॉन्ड होगा तो स्ट्रॉन्गेस्ट बॉन्ड में क्या होगा? स्लोवेस्ट हो जाएगा। तो पहला बॉन्ड स्ट्रेंथ का ऑर्डर मैंने आपको सिखा दिया। नाउ मैं आपको सिखाने वाला हूँ रेडिकल की स्टेबिलिटी पे कैसे डिपेंड करता है, ठीक है। एल्काइन वाला बॉन्ड ज़्यादा स्ट्रॉन्ग होगा, हाँ बिल्कुल एल्काइन वाला बॉन्ड ज़्यादा स्ट्रॉन्ग होगा, और जो मजबूत बॉन्ड होगा जल्दी टूटेगा नहीं, रेडिकल बनेगा नहीं, बनेगा नहीं तो रिएक्शन होगा नहीं, स्लो हो जाएगा, that's all. हाँ, दूसरा रेडिकल की स्टेबिलिटी। पहले तो रेडिकल स्टेबिलिटी ऑर्डर लगा लो। आप लोग बीएससी फाइनल में पहुंच गए हो, neet का आखिरी स्टेज चल रहा है, और अगर आपको स्टेबिलिटी ऑफ रेडिकल नहीं आता है तो आप लोगों को क्या करना चाहिए पता है? ऐसे ऐसा चुल्लू बनाना चाहिए, उसमें पानी भरना चाहिए, ठीक है, और बाकी वही जो आप समझ रहे हो वही करना चाहिए। क्योंकि अब बीएससी फाइनल में और neet आप तैयारी करो, 11th 12th पढ़ के आए हो और आपको रेडिकल की स्टेबिलिटी का ऑर्डर नहीं पता, तो चुल्लू पानी आगे जो आपको पता है वही कर देना होता है, ठीक है ना। हालांकि मैं बता देता हूँ क्या है कि तुम लोग कहोगे पढ़ाए तो आप ही थे ना, सो कौन रिस्क लेने जाए। सबसे ज़्यादा स्टेबल होता है बेंजाइलिक। बेंजाइलिक बोले तो pH रेजोनेंस स्टेबलाइजेशन जहां होता है, ध्यान से देख लो, ये हो गया आपका सबसे ज्यादा स्टेबल, ये बेंजाइलिक रेडिकल होता है। Then allylic radicals, जहां पर भी एलाइलिक ग्रुप बनेगा एलाइलिक रेडिकल, ठीक है। अभी मैंने जीओसी में सारा पढ़ाया था, जीओसी में पूरा पढ़ा के आया हूँ, जीओसी में था, ठीक है। एंड then इसके बाद आपका आएगा टर्सरी रेडिकल, then आपका आएगा सेकेंडरी रेडिकल, then आपका आएगा प्राइमरी। सबसे खराब स्टेबिलिटी होती है मेथाइल रेडिकल की। तो आप यहाँ से देख सकते हो कौन सा रेडिकल बन रहा है, उस पर तुरंत पता चल जाएगा, उस तुरंत पता चल जाएगा आपको, ठीक है ना, तुरंत ही पता चल, देखते ही तुरंत पता चल जाएगा। तो स्टेबिलिटी ऑर्डर याद रखोगे 2, 4, 10 दिन। अब चलो एक क्वेश्चन देते हैं, ठीक, एक क्वेश्चन देते हैं, देखते हैं कौन कौन बताता है। सही बताने वालों को दिया जाएगा नगद इनाम, ठीक है ना। एक और क्वेश्चन करने का सुनहरा मौका आपको देंगे। मैं 4 हाइड्रोजन बना रहा हूं, आप बताना किस हाइड्रोजन पे सबसे फास्ट रेट से सब्स्टिट्यूशन होगा। क्लोरिनेशन, अगर एक ही मोल आपको क्लोरीन दूं और पूछूं कि इन चारों में नंबरिंग करता हूं, H1, H2, ये आपका हो गया H3 और ये आपका हो गया H4, ठीक। अगर इन चारों में सिर्फ आपको मैं बोलूं कि एक ही मॉलिक्यूल क्लोरीन देंगे, ठीक है, सिर्फ 1 मोल, तो किस पोजीशन पे जाके सब्स्टिट्यूशन होगा? देख के सोच समझ के आंसर करना एकदम अच्छे से, गलत नहीं होना चाहिए। करो, देख के बताओ सभी लोग कहाँ होगा, इसमें किस पोजीशन पे सब्स्टिट्यूशन होगा, देख के बताओ सभी लोग। अभी मैंने आपको कंडीशन बता दिया रेट ऑफ हेलोजनेशन का, H2, और कोई? H2, वाह रे वाह वाह, नहीं नहीं वाह, H2, H2। सबसे मजबूत बॉन्ड कौन सा है भैया इसमें से, इन चारों में सबसे स्ट्रॉन्गेस्ट बॉन्ड कौन सा है जरा बताना तो। इन चारों में स्ट्रॉन्गेस्ट बॉन्ड कौन? H2, H2 सबसे स्ट्रॉन्गेस्ट बॉन्ड H1। Divya तुम्हारा सही है। H2 तो सबसे स्ट्रॉन्गेस्ट बॉन्ड है ना, ये sp2 का बॉन्ड है। आंधर हो का तुम सब, एकदम आंख से सूरदास हो। sp2 है, ये sp3 है, ये sp3 है, ये भी sp3 है, तो कौन आसानी से रेडिकल बनाएगा, sp2 का sp3? sp2 तो सबसे लास्ट में जाता है यार, sp2 सबसे स्लो जाएगा।
sp2 सबसे स्लो जाएगा, स्ट्रॉन्गेस्ट बॉन्ड है, सबसे फास्ट जाएगा H1, क्योंकि H1 पे जो रेडिकल बनता वो टर्सरी एलाइलिक बनता। देख लो सूरदासों, ये कैसे पड़ेगा रे तू सब, देख यही रेडिकल बनता ना, इसी रेडिकल पर जाकर Cl क्या होता, जुड़ जाता और आपको फाइनल प्रोडक्ट देता। एकदम आसान क्वेश्चन दिए और तुम सब धुआं धुआं हो गए, है ना, धुआं धुआं हो गए। इतना मेहनत से पढ़ाओ और कॉन्सेप्ट का गोबर कर जाओ, कैसे कर लेते हैं आप लोग? देखो तो समझ आया कि नहीं आया? मोस्ट स्टेबल रेडिकल कौन बनेगा? यही बनेगा। ये एलाइलिक है, ऊपर से टर्सरी है, तो टर्सरी एलाइलिक बना मोस्ट स्टेबल रेडिकल। बाकी सब ये भी एलाइलिक बनता बट ये सेकेंडरी एलाइलिक बनता, ये नॉर्मल एल्काइल बनता, तो सबसे ज्यादा स्टेबल कौन होता? एलाइलिक ना, वो भी टर्सरी ना। बोले समझ आया कि नहीं आया? थोड़ा सा क्या होता है गलत, पूरा गलत होता है। ऐसा थोड़ा कि थोड़ा गलत हो गया सर, 4 में से 1 नंबर दे दीजिए, 3 काट लीजिए, नहीं, गलत पे -1 ही मिलेगा, 4 तो गया ही। तो रिएक्टिविटी सभी लोगों को आ गई? बोलो सभी लोग जल्दी से, रिएक्टिविटी ऑर्डर लगा लोगे? कोई ऐसा है जो रिएक्टिविटी ऑर्डर नहीं लगा पाए तो बताए, आगे चलूँ मैं, मुझे आगे बताना है। तो नेक्स्ट चलो, अब हम लोग पढ़ेंगे आयोडेशन और फ्लोरिनेशन। डिफिकल्ट है ना, देखो आयोडेशन जो होता है, iodation of alkane is difficult, but कुछ कंडीशन अप्लाई करके करा सकते हो। Alkane is difficult but by the use of, but नहीं पहले लिखते क्यों difficult due to reversible reaction. यहाँ पर रिवर्सिबल रिएक्शन होता है, रिवर्सिबल रिएक्शन हो जाता है। क्यों होता है जरा ध्यान से देखो। जब हम किसी हैलोजन पे, सॉरी एल्किल हैलाइड पे, एल्केन पे हैलोजन का अटैक कराते हैं, वो भी आयोडीन का, ठीक है, HNU के प्रेजेंस में, तो जरा बच्चों ध्यान देना, ये बनता तो Ri है, बट ये Ri इतनी जल्दी खत्म हो जाता है कि आप उम्मीद भी नहीं कर सकते। क्यों?
HI सबसे स्ट्रॉन्गेस्ट एसिड है और उसमें जो आपका ये I minus था, ये I minus जो है this is a strong reducing agent. ये आपका क्या होता है, स्ट्रॉन्ग रिड्यूसिंग एजेंट होता है, जिसकी वजह से क्या करता है, ये वापस इस पे अटैक करके रिएक्शन को पीछे भगा देता है, ठीक है। Due to strong reducing activity of this I minus, this reaction always move towards the backward side और हमारा रिएक्शन क्या हो जाता है, रिजल्टेंट जीरो हो जाता है। तो सजेशन क्या है, कैसे रोक पाए, कुछ ऐसा हो कमाल कि आई माइनस उड़ जाए, है ना। अपने को कुछ ऐसा कराना है कि जो आई माइनस आप देख रहे हो, दुष्ट आई माइनस आपको दिखाई दे रहा है ना, ये गायब हो जाए। अगर ये आई माइनस गायब हो गया then मजा आ जाएगा। कैसे मजा आएगा, ये आई माइनस के गायब होते ही रिवर्सिबिलिटी रुक जाएगा। तो हम क्यों ना कुछ ऐसा ऑक्सीडाइजिंग एजेंट लगाएं कि I minus I2 में कन्वर्ट हो जाए और हमारा काम हो जाए कंप्लीट। तो ये रिएक्शन तभी हो पाएगा जब हम ये रिएक्शन कराएं in the presence of oxidising agent. तो this reaction can be achieve by the use of oxidising agent, ठीक है। So iodation can be achieve by, iodation can be achieve by using oxidizing agent like HClO4 और HNO3। जब इसमें HNO3 डाल दोगे, ठीक है ना, तो HNO3 क्या करता है, I minus को ऑक्सीडाइज कर देगा और अपना काम हो जाएगा। तो ऑक्सीडाइजिंग एजेंट अगर आप ये यूज करते हो then आपकी कहानी बन जाएगी, अदरवाइज ये कहानी नहीं बनेगी और रिएक्शन कभी भी फॉरवर्ड रिएक्शन में नहीं जाएगा, ये हमेशा बैकवर्ड जाएगा। बात समझ गए ना, ये क्लियर है सभी को? बताइए सभी लोग को ये क्लियर है? आयोडेशन क्यों डिफिकल्ट था और कैसे आयोडेशन को अचीव कर सकते हैं, सभी लोग बताइए, क्लियर है हुआ, अच्छे समझ में आया ये?
सो आगे चलो, फ्लोरिनेशन में देखो क्या डिफिकल्ट है। फ्लोरीन बहुत दुष्ट है, वो ना अनकंट्रोल्ड रिएक्शन करता है, जिसकी वजह से कार्बन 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 हाइड्रोजन सारे बॉन्ड ही टूट जाते हैं, रैप्चर हो जाते हैं। और जिसकी वजह से दिक्कत क्या होता है कि हम जो चाहते हैं उसके अलावा बाकी सब मिलता है, एकदम बहुत ज़्यादा मिक्सचर ऑफ प्रोडक्ट मिलता है जिसको आइसोलेट करना डिफिकल्ट होगा। तो due to very high reactivity of fluorine all CC and CH bond broken out, due to which we can not achieve fluorination normally. तो अगर आप चाहते हो कि फ्लोरो हैलाइड्स बने, then आप सभी ने कभी पढ़ा होगा एक रिएक्शन, नाम बताता हूं याद करिएगा, स्वार्ट रिएक्शन। याद है किसी को? स्वार्ट रिएक्शन। फ्लोरिनेशन डायरेक्ट नहीं बनता, हेलोजन एक्सचेंज से बनेगा और उसका नाम है Swarts reaction, SWART, Swarts reaction. उसमें होता क्या है कि हम किसी भी एल्किल क्लोराइड या एल्किल ब्रोमाइड को सिल्वर फ्लोराइड से गर्म करते हैं तो क्लोराइड फ्लोराइड से चेंज कर लिया जाता है और आपको फ्लोरो एल्केन मिल जाएगा। आप ऐसे रिएक्शन करने जाओगे तो नहीं बनेगा, फ्लोरिनेशन नहीं होगा, ठीक है। तो फ्लोरिनेशन कराना है तो स्वार्ट रिएक्शन आना है, स्वार्ट आएगा फ्लोरिनेशन हो जाएगा। बात समझ गए आप सभी लोग? नाउ मुझे जो पढ़ाना है सेलेक्टिविटी एंड रिएक्टिविटी बताना है, ठीक है। एक का नाम है सेलेक्टिविटी और एक का नाम है रिएक्टिविटी। पढ़े हो ना तो उसको अच्छे से याद कर लेना। स्वार्ट रिएक्शन जाकर आज किताब खोल के पढ़ लेना, स्वार्ट रिएक्शन बहुत इंपॉर्टेंट है, फ्लोरिनेशन उसी से होगा। चलो अब आपको बताते हैं सेलेक्टिविटी क्या होता है और रिएक्टिविटी क्या होता है। और दूसरा टर्म है रिएक्टिविटी। कोई बता सकता है सेलेक्टिविटी से क्या मतलब है और रिएक्टिविटी से क्या है? यहाँ क्या होता है, सेलेक्टिविटी जो ब्रोमिनेशन है वो हाईली सेलेक्टिव है। ब्रोमिनेशन क्या होता है? Highly selective. अभी एग्जांपल के साथ बताऊंगा। ब्रोमिनेशन is highly selective मतलब ये हो गया, सेलेक्टिव होने का पर्पज ये है कि जैसे मान लो किसी कंपाउंड में एक से अधिक प्रोडक्ट बनने का चांस है, तो कोई प्रोडक्ट बनेगा 99%, अगला बनेगा 1%, तो सेलेक्टिविटी क्या है, 99 का हाई है। वहीं अगर क्लोरिनेशन हम कराएंगे तो ये क्या करता है, 70% 30%, उसी कंपाउंड का 70% बनेगा और 30% बनाएगा। तो सेलेक्टिविटी क्या है, लोअर है, है ना। तो इसके क्या होता है, रिएक्टिविटी हाई है, तो chlorination is reactive, chlorination is रिएक्टिव, रिएक्टिव का मतलब यहाँ पे दोनों कंपाउंड जो दो प्रोडक्ट बनेंगे, रिएक्शन लिख दिया, रिएक्टिव लिखना था, दोनों कंपाउंड क्या बनेंगे, लगभग लगभग समान अमाउंट में बनते हैं या डिफरेंस बहुत ज़्यादा नहीं होता है। सेलेक्टिव में एक बहुत ज़्यादा, दूसरा उतना ही कम, तो दूसरे के लिए सेलेक्टिविटी क्या है, हाई है, और एक जो बहुत कम बना उसके लिए सेलेक्टिविटी क्या है, बहुत ही पुअर है। बट अगर ये हम क्लोरिनेशन में बात करते हैं तो प्रॉब्लम क्या होती है, एक में बनता है 70, दूसरे में 30, 40, 60, तो 40 60 बन गया तो लगभग लगभग तो बराबर आ गया ना, तो उसको हम लोग नहीं बोल सकते सेलेक्टिविटी, ठीक है। आइए वन बाय वन आपको एग्जाम्पल से समझाते हैं कैसे दोनों में होता है, ठीक है ना। तो हम लोग सबसे पहले कराएंगे प्रोपेन का क्लोरिनेशन भी और प्रोपेन का ब्रोमिनेशन भी, दोनों देखना कितना कितना बनता है। हम कराएंगे प्रोपेन का क्लोरिनेशन और प्रोपेन का ब्रोमिनेशन दोनों। ये हमारा प्रोपेन है, ठीक है। देखो होता क्या है, जब ब्रोमिनेशन कराओगे तब क्या बनेगा और जब क्लोरिनेशन कराओगे तब। जब मैंने यहाँ पे क्लोरीन और HNU डाला है ना, क्लोरीन और HNU डाला, दो प्रोडक्ट बन सकते हैं, एक टर्मिनल वाले पे एक बीच वाले पे। तो देखो कैसे बनता है, टर्मिनल वाला बनता है 45%, यहीं इसका दुष्टता चालू हो गया, CH2Cl plus CH3 CHCl CH3, ये दो प्रोडक्ट बने। अब दोनों प्रोडक्ट में देखो क्या डिफरेंसेस आते हैं, ठीक है। पहला वाला जो प्रोडक्ट है वो बनता है 45%, this is 45% और ये बनता है 55%। देखो जरा क्या है ये, दोनों में कोई सेलेक्टिविटी लग रही है, इतना ज़्यादा दोनों बन रहे हैं। बट यही अगर ब्रोमिनेशन कराए होते, ब्रोमीन और HNU, ठीक है, तो ब्रोमीन HNU का रेशियो देखो, आपका मन खुश हो जाएगा। CH3 CH2 CH2 Cl, ये बनता है 3%, और बाकी जो 2 क्लोरोप्रोपेन बनेगा, सॉरी 2 ब्रोमो, क्लोरो नहीं है ना, ब्रोमो है, यहाँ भी ब्रोमो लगाइएगा, क्लोरो गलती से लगा दिया मैं यहाँ पे। तो यहाँ पे आपका जो ब्रोमीन बनेगा ये 3% और यहाँ जो बनेगा वो 97%। अब आप देख के बता सकते हो ना अपने से, ये हाई रिएक्टिव होने से जल्दी जल्दी दोनों जगह रिएक्ट कर गया, सेलेक्टिव नहीं शो किया, जल्दी से रिएक्ट करके दोनों बना दिया, परसेंटेज दोनों का एक्सेस में है। बट ब्रोमिनेशन वाले में देखो ये केवल 3% बना, लेस स्टेबल रेडिकल से गया, ये प्राइमरी रेडिकल से गया था और ये सेकेंडरी रेडिकल से, तो मोर स्टेबल रेडिकल क्या होते हैं, इसको कह सकते हो ना काइनेटिकली कंट्रोल्ड रिएक्शन, मतलब कि स्पीड मैटर करता है। यहाँ पे thermodynamically controlled reaction energy matter करता है, जो लोअर एनर्जी का होगा वो मेजर प्रोडक्ट होगा। तो लोअर एनर्जी का कौन है, more stable radical, lower energy, less stable radical, higher energy. तो ये काइनेटिकली कंट्रोल है, मतलब स्पीड से हो जाता है, उसको स्पीड हैंडल करता है और इसको एनर्जी हैंडल करता है। तो चलो बताओ, बात समझ में आया?
रिएक्टिविटी और सेलेक्टिविटी में अभी दो एग्जांपल और कराऊंगा, ये तो पहला था। हाँ, सेलेक्टिव प्लेस चूज करते हैं ना, कहाँ बैठ कर पंचायत करना है ना, पेड़ के नीचे, डिपार्टमेंट के पीछे, कहाँ सेलेक्टिव होगा, है कि नहीं? आया समझ में क्या? दोनों बातें सबको समझ में आई? BR selective है, ब्रोमिनेशन सेलेक्टिविटी शो कर रहा है। ये क्या शो कर, TCR का मतलब थर्मोडायनामिकली कंट्रोल्ड रिएक्शन, ये सेलेक्टिव है और ये क्या है, रिएक्टिव है। क्या बोलते हो, पल्ले पड़ा? H2 अभी कहाँ से आ रहा है वो आपको नहीं पता चलेगा, थ्योरेटिकल डेटा होता है, स्टैंडर्ड बुकें पढ़ोगे तो मिल जाएगा, बुक में सब लिखा हुआ है, ठीक है ना, ये बुकों में लिखा रहता है। ये हम कैलकुलेशन नहीं करते हैं, वो ऑलरेडी कैलकुलेटेड है, हमें बस कंपेयर करना, तो कॉन्सेप्ट पढ़ना है, हमें अमाउंट नहीं पढ़ना, ठीक है। अमाउंट से आपको कोई लेना देना नहीं है, so don't worry about the amount. एक और एग्जाम्पल देखो, आइसोब्यूटेन, देख रहे हो, आइसोब्यूटेन वहां नहीं बनाते हैं, यहाँ बनाते हैं। आइसोब्यूटेन में कितना कितना परसेंट बनेगा अंदाजा लगा के बता सकते हो? तुक्का मारो, सबका तुक्का तो मजबूत ही होगा। ये है आइसोब्यूटेन, इसका क्लोरिनेशन कराने जा रहा हूं, देखोगे तो आपको समझ में आएगा ब्रोमिनेशन is highly selective, वो बहुत अच्छे से चूज करता है मोस्ट स्टेबल रेडिकल, ठीक है, मोस्ट स्टेबल। क्लोरिनेशन ऐसा नहीं करता, ये तो पगला है, है ना, इसको पगला इसलिए कहते हैं, बस देखने फटाफट कूद पड़े, ये करेंगे वो करेंगे सब करेंगे, बना दिए, बाद में पता चला कि सब वैल्यूलेस है। स्लो आओ, आराम से आओ, बट इंपॉर्टेंट बनाओ, सबसे स्टेबल प्रोडक्ट बना के जाओ, तब माना जाएगा कि हाँ आप में है दम, आप ही हो सबसे महान इंसान, नहीं तो आप हो पगलेट। ये देखो इसका क्या होता है, जहां पे इसको हिंड्रेंस दिखाई देता है वहां से भाग लेता है, इसको एनर्जी से मतलब है नहीं है, ये इतना ज्यादा दुष्ट होता है। ये 64% बना लिए, देखो प्राइमरी रेडिकल से 64% बना लिए, इनसे बड़ा बेवकूफ कौन होगा। और दूसरा टर्सरी जो बनाए वो सिर्फ पहले ही बना लिए थे ना, तो अब जो टर्सरी बनाते हैं वो कितना बनेगा, 64 में से बाकी जो बचा वो 36%, ये बनाता है 36%। अब आप बताइए ऐसा होना चाहिए था? मैं आप लोगों से पूछना चाहता हूँ, क्या ये ऐसा सही था, होना चाहिए था?
दूसरा यहाँ देखो, ये बनता है सिर्फ और सिर्फ 1%, ब्रोमिनेशन कराने पे सिर्फ 1% बनता है, है ना। और टर्सरी वाला कितना बनता है, 99%। समझ रहे हो, ये ब्रोमिनेशन 99%। तो कौन सेलेक्टिव हुआ? Highly selectivity observe in bromination because it proceed through, यहाँ का रेडिकल टर्सरी बनता, मोस्ट स्टेबल रेडिकल से आएगा तो टर्सरी रेडिकल मोर स्टेबल होते हैं, and that is why, that is why. बोलो आया समझ में सभी को? सो ये था आपका पूरा हेलोजिनेशन जो मैंने कंप्लीट कर दिया, ठीक है। हेलोजिनेशन ही हो पाया आज। अब नेक्स्ट लेक्चर में हम आपका कराएंगे एरोमेटाइजेशन, ऑक्सीडेशन then aromatisation. तो आज की सभा।